हेलो डियर फ्रेंड्स, मैं सुमन और स्वागत करती हूँ आपका अपने चैनल Aapki saheli Suman में। फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे पीरियड मिस होने से पहले की गर्भावस्था के शुरुआती लक्षणों के बारे में। अक्सर प्रेगनेंसी के लिए ट्राई कर रही हर महिला ये जानने की इच्छा रखती है कि वह प्रेगनेंसी के शुरुआती लक्षण को कैसे पहचाने ताकि सही समय पर महिला को अपनी प्रेगनेंसी का पता लग सके। गर्भ धारण करने के बाद से महिलाओं के शरीर में कुछ नए बदलाव आते हैं जो प्रेगनेंसी के शुरुआती लक्षणों के रूप में माने जाते हैं। ऐसे में अगर आपको लगता है कि आप प्रेग्नेंट हैं तो इन संकेतों को जानकर आप पता कर सकते हैं कि आप प्रेग्नेंट हैं या फिर नहीं हैं। तो आज के इस वीडियो में प्रेगनेंसी के उन खास लक्षणों के बारे में आप लोगों को बताऊंगी जो पीरियड से पहले ही आपकी प्रेगनेंसी को कंफर्म कर देंगे। तो चलिए फिर बिना किसी देरी के वीडियो शुरू कर लेते हैं। वीडियो अगर आप लोगों को यूजफुल लग रहा है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक और शेयर कीजिएगा। चैनल पर पहली बार आए हैं तो प्लीज़ चैनल को बिना सब्सक्राइब किए मत जाइएगा। सबसे पहला लक्षण है थकान। थकावट गर्भधारण की निशानी हो सकती है, किंतु यह एक ऐसा लक्षण है जो महिलाओं में कई दूसरी बीमारियों का असर भी दिखाता है। इसलिए ज़्यादातर महिलाएं इस लक्षण को गर्भधारण से जोड़कर नहीं देख पाती है, लेकिन प्रेगनेंसी से पहले ऐसा होने की एक बड़ी वजह है। इसलिए यदि आप मां बनने की तैयारी में हैं तो थकावट को नज़रअंदाज ना करें। दरअसल गर्भ ठीक से विकसित हो इसके लिए एक हार्मोन की आवश्यकता होती है। प्रोजेस्टेरोन नाम का ये हार्मोन शुरुआती दिनों में तेजी से बढ़ता है, जो गर्भवती महिलाओं में थकावट का कारण बनता है। इसके अलावा शुगर लेवल का कम होना या ब्लड प्रेशर में बदलाव भी थकावट का कारण बनता है। दूसरा लक्षण है स्तनों में सूजन। गर्भधारण का एक और लक्षण स्तनों में सूजन भी है। प्रोजेस्टेरोन के साथ बीटा एचसीजी प्रेगनेंसी में फ्लूइड रिटेंशन की वजह बनते हैं और सूजन का कारण भी। इसके साथ एक दूसरा बड़ा कारण भी होता है, वो यह है कि स्तन में मौजूद धमनियां दूध निर्माण के लिए बड़ी होने लगती है और इन वजह से ही ब्रेस्ट में भारीपन महसूस होता है और वे सूजने भी लगते हैं। कई बार ये सूजन दर्द का कारण भी बनती है। तीसरा है दाग लगना। गर्भधारण यदि हो चुका है तो मानिए कि इसके हफ्ते या फिर दस दिन के अंदर आपको पीरियड वाले दाग महसूस हो सकते हैं। इसको इम्प्लांटेशन ऑफ ब्लीडिंग कहते हैं। ऐसा तब होता है जब गर्भधारण वाले अंडा बच्चेदानी तक का सफर तय करता है और इसकी दीवारों पर जमना शुरू करता है। हालांकि इन दिनों आने वाला ब्लड आम दिनों वाले पीरियड से बहुत कम होता है।
ये डार्क ब्राउन या लाइट पिंक कलर का होता है और यह सिर्फ एक या दो दिन ही रहता है। साथ में ऐंठन भी महसूस की जा सकती है। अगला लक्षण है उबकाई। उबकाई आना गर्भधारण की बहुत ही नॉर्मल परेशानी है जो बेहद शुरुआती दिनों में ही महसूस हो सकती है। खास तौर पर इन दिनों में बस या फिर ट्रेन में यात्रा के दौरान ज़्यादा उबकाई महसूस हो सकती है। ऐसे में उल्टियाँ भी आ सकती हैं। अगला है मूड स्विंग। मूड स्विंग या फिर मन का परिवर्तन भी गर्भधारण का ही एक हिस्सा है। प्रेगनेंसी के बाद मूड स्विंग आम बात है। आप बिना किसी कारण रोना चाहते हैं, आपको बेवजह गुस्सा आ सकता है, आप खुद को तनाव में भी महसूस करने लगते हैं। अगला है कब्ज।
हार्मोन प्रोजेस्टेरोन बॉडी की ज़्यादातर मसल्स को फ्री कर देता है। इसके चलते पाचन तंत्र भी रिलैक्स हो जाता है, जिसकी वजह से ज़्यादातर गर्भवती महिलाएं कब्ज महसूस कर सकती हैं। यह एक ऐसी दिक्कत है जो प्रेगनेंसी बढ़ने के साथ बढ़ती ही चली जाती है। अगला है बार बार बाथरूम जाना। प्रेगनेंसी के शुरुआती दिनों में आपको बार बार बाथरूम की ओर दौड़ लगानी पड़ सकती है। दरअसल इन दिनों में सब कुछ ठीक से चलाने के लिए ज़्यादा टॉक्सिन और फ्लूइड्स की आवश्यकता होती है और इसकी वजह से किडनी को ज़्यादा मेहनत करनी पड़ती है। इस प्रक्रिया की वजह से शरीर में पानी भी ज़्यादा बनता है, जिससे बार बार आपको बाथरूम आता है। अगला है सिर दर्द। पहले ऐसा कभी नहीं हुआ, पर अब सिर दर्द रोज़ का हो गया है। अपने शारीरिक बदलावों पर ध्यान दीजिए। हो सकता है कि आपके शरीर में ब्लड वॉल्यूम का बढ़ना और ब्लड फ्लो का कम होना इसकी वजह है, जो प्रेगनेंसी से जुड़ा बड़ा बदलाव है। कई गर्भवती महिलाओं में माइग्रेन का असर भी देखा गया है। अगला लक्षण है चक्कर आना। खून की धमनियां गर्भधारण के दौरान ज़्यादा तनती है, ऐसा ज़्यादा हार्मोन रिलीज के कारण होता है और यही वजह बनती है कि ज़्यादा ब्लड और इसके कम फ्लो इसी का असर दिखाता है और महिलाएं चक्कर का आना महसूस करते हैं। इसके साथ ही ब्लड प्रेशर का गिरना भी चक्कर आने की वजह बन सकता है।
अगला है माहवारी चूकना। अगर आपकी माहवारी यानी पीरियड आ जाए तो इसका मतलब है कि आप गर्भवती नहीं हैं, मगर यदि आपके पीरियड इस बार समय पर नहीं आए, अगर पीरियड ना आने के साथ साथ आपको वीडियो में बताए गए अन्य लक्षण में से कोई लक्षण भी महसूस हो रहा है तो इससे आप गर्भवती होने की उम्मीद है वो आपकी बढ़ सकती है। ऐसे में आप प्रेगनेंसी टेस्ट करके इसको कंफर्म कर सकते हैं। और कुछ महिलाओं को माहवारी चूकने के अलावा कोई लक्षण नज़र नहीं आता है, महसूस नहीं होता है। अगर आपको लगे कि शायद आप गर्भवती है तो इस बात को कंफर्म करने का एकमात्र तरीका होम प्रेगनेंसी टेस्ट यानी पेशाब की जांच या बीटा एचसीजी टेस्ट यानी कि खून की जांच करवाना होता है। सो फ्रेंड्स, ये था मेरा आज का वीडियो। आई होपफुली मेरा आज का वीडियो आप लोगों के लिए यूजफुल रहेगा। सो मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।